Good morning students, IQ के इस Current Affairs के सेशन में आप सभी का स्वागत है। आप हमें यूट्यूब चैनल पे लाइव देख रहे हैं, इसके अलावा फेसबुक और जो हमारे, अ, जो स्टेट के प्लेटफॉर्म है उस पर भी आप लाइव देख रहे हैं। तो, अ, जो भी हिंदी भाषी स्टेट्स हैं वो सभी स्टेट्स पे हमारी ये करंट की जो क्लास है वो लाइव रहती है। आप आज का जो संडे का एक स्पेशल एपिसोड है जिसके अंदर स्पेशल टोटल ट्वेंटी स्लाइड्स है। स्लाइड्स में क्या है आप पहले देख लीजिए। हाँ, ये कुछ हाइलाइट्स हैं जो, अ, अब तक के जो मुख्य बिंदु हैं उनको ले सकते हैं आप। फिर देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है। ऑब्जेक्टिव्स के बाद हाँ न्यूज़पेपर कटिंग से कुछ, अ, एनालिसिस है। ये न्यूज़पेपर कटिंग से है, ये भी न्यूज़पेपर से है, ये भी न्यूज़पेपर से है। ये आपका ये जो जो आपका वन लाइनर है, वन लाइनर को विद एक्सप्लेनेशन है, वन लाइनर विद एक्सप्लेनेशन है। उसके अलावा ये जैसे आपने टुडेज क्वेश्चन यानी आज का सवाल, ठीक है, ये आपका आज का सवाल है। वैसा ही जो कल आपको सवाल पूछा गया था उस सवाल का आज आपको आंसर दिया जाएगा और इसके साथ ये आपका सत्र है कंप्लीट होगा। तो ये जो कंप्लीट आपका सेशन Current Affairs का जिसको मैंने आपको पिक्टोरियली है वो पूरा दिखाया। आज संडे की हमारी स्पेशल क्लास है। वैसे संडे हमारा Current Affairs के मामले में संडे ऑफ ही रहता है, लेकिन आज हम Current Affairs के लिए विशेष क्लास लेके आए हैं और ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी इसमें, अ, जो सामग्री है वो भरपूर सामग्री है। यूँ समझिए कि पिछले पूरे वीक की इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट घटनाक्रम है, चाहे वो रीजनल हो, नेशनल हो, इंटरनेशनल हो, सभी प्रकार की घटनाएँ आज आपको सुनने को और देखने को मिलेगी। तो बने रहिए हमारे आईक्यू के यूट्यूब चैनल, हमारे आईक्यू की जो फेसबुक चैनल और दूसरे जो हमारे स्टेट जो लेवल के हिंदी भाषी स्टेट्स के जो टोटल थर्टीन स्टेट्स हैं उनके, अ, जो हमारे यूट्यूब चैनल्स हैं उस सभी पे जो भी स्टूडेंट्स हमें लाइव देख रहे हैं उनको हम एक निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपने कलीग्स को भी साथ में जोड़िए ताकि मैक्सिमम इस प्रकार के वीडियोस का वो फ़ायदा उठा सके। तो let us start today's current session.
हाँ, तो जैसे कि तमिलनाडु है, आप देख रहे हैं कि Tamil Nadu why in news Tamil Nadu. वित्त मंत्रालय द्वारा राज्यसभा में प्रस्तुत किए गए आंकड़ों के मुताबिक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, जो आप क्या है, P M M Y, P M M Y पूरा नाम क्या है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। उसके तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे जो टॉप किया है, महिलाओं को ऋण देने की सूची में जो टॉप किया है वो स्टेट कौन सा है, और वो स्टेट है आपका टी एन यानी कि तमिलनाडु। तमिलनाडु ने पी एम एम वाई में महिलाओं को जो है वो लोन है वो सबसे ज़्यादा दिया और पूरे देश में टी एन यानी तमिलनाडु ने टॉप किया है। दूसरा पॉइंट देखिए, हाल ही में किस बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग करने का फैसला किया है, और वो बैंक है आपकी I C I C I. I C I C I I C I I C I C bank ने क्या किया है, किसानों की साख का आकलन करने के लिए सैटेलाइट डेटा का उपयोग किया है। किस प्रकार के डेटा का उपयोग किया है, सैटेलाइट डेटा का उपयोग किया है। और किस लिए किया है, किसानों की क्रेडिट की पहचान के लिए, क्रेडिट किसानों की साख का आकलन करने के लिए ऐसा किया गया। वह देश जो लगभग 10 लाख रोहिंग्याओं को भाषण चार द्वीप पर स्थानांतरित करने की योजना बनाई है, और वो आपका कंट्री कौन सा है, 10 लाख से ज़्यादा रोहिंग्या, देखिए 10 लाख, 10 लाख से भी ज़्यादा रोहिंग्याओं को शिफ्ट करने की जो स्कीम लेके आए हैं, और वो कंट्री है आपका है बांग्लादेश। ठीक है, फिर केंद्र सरकार ने जीएसटी बड़ी राहत देते हुए कितने लाख रुपए सालाना तक के टर्नओवर वाले कारोबार को इसके दायरे से बाहर रखने का फैसला किया है। यानी कि वो ऐसे बिजनेस हाउसेस, ऐसे बिजनेस स्टार्टअप्स जिनका एनुअल यानी वार्षिक जो टर्नओवर है वो कितना लाख हो, जहाँ पे उन्होंने जीएसटी से आपको रिबेट किया है, यानी उसको आपको जीएसटी के दायरे से बाहर रखने का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फैसला किया है, और वो है 40 लाख। तो पहले ये लिमिट कितनी थी? पहले ये लिमिट थी 20 लाख। पहले ये लिमिट याद रखिए, पहले ये लिमिट आपकी 20 लाख थी और यही बढ़ा करके और कहाँ तक कर दी गई है, 40 लाख, 40 लाख रुपए तक। ऐसे स्टार्टअप्स, ऐसे बिजनेस हाउसेस जो इनका टर्नओवर 40 लाख तक रहेगा एनुअली, तब तक कोई जीएसटी नहीं लगेगा। नेक्स्ट देखिए, केंद्र सरकार खाद्य सामग्री ट्रांसफैट जो 5% था, ट्रांसफैट जो आपके जो फूड आइटम्स है उसमें ट्रांसफैट जो पहले 5% की जो छूट थी वो उसको कम कर दिया है 5% टू 2%। 5% से घटा करके अब ट्रांसफैट जो खाद्य सामग्री में सिर्फ 2% ही अलाउ रहेगा। तो घटाकर कितने प्रतिशत करने की तैयारी कर रही है केंद्र सरकार, ऐसा प्लानिंग कर रही है कि ट्रांसफैट जो खाद्य सामग्री है उसमें ट्रांसफैट आपका 5% से कम होकर 2% ही होगा। केंद्र की तरफ से निर्यात सुविधाओं पर आधारित रैंकिंग में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है?
निर्यात सुविधाओं पर आधारित रैंक जो प्रोवाइड की गई है, जो मान लिया कि हम निर्यात करते हैं दूसरे कंट्रीज़ को, तो उसमें जो अलग-अलग कंट्रीज़ को हम अपनी एक रैंक जो फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं उसमें एक रैंकिंग प्रोवाइड की जाती है। तो यहाँ ये प्रश्न पूछा है कि केंद्र की तरफ से निर्यात सुविधाओं पर आधारित रैंकिंग में किस जो स्टेट है, किस कंट्री को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, और वो है आपका नेपाल। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किस देश ने एक समारोह के दौरान पाकिस्तानी नौसेना के लिए निर्मित एक उन्नत नौसैनिक युद्धपोत लॉन्च किया है? और वो पता है आपको वो किसने युद्धपोत लॉन्च किया है? चीन ने। पाकिस्तान के लिए चीन ने एक नौसैनिक युद्धपोत जो लॉन्च किया है। वो देश जिसके साथ भारत ने राष्ट्रीय समन्वय समिति की पहली बैठक किससे अध्यक्षता की, वो है उज्बेकिस्तान। भारतीय जूडो खिलाड़ी दीपांशु बालियान को नाडा के डोपिंग रोधी अनुशासन पैनल यानी कि ADDP प्रतिबंधित पदार्थ था फ्यूरोसेमाइड, उसके सेवन के कारण कितने महीने के लिए जो आपको सस्पेंड किया गया है? 22 महीने, 22 मंथ्स, 22 मंथ्स के लिए। और ये है आपके जूडो खिलाड़ी, इस प्रकार के खिलाड़ी है जूडो प्लेयर जिनका नाम है दीपांशु बालियान। जूडो प्लेयर दीपांशु बालियान को 22 मंथ्स के लिए ADDP, ठीक है ना, किसने बैन किया है? ADDP ने 22 मंथ्स के लिए बैन कर दिया गया है। तो ये आपका कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स था। अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए। How many new circles of ASI has been announced by Ministry of Culture? संस्कृति मंत्रालय द्वारा ASI के कितने नए हलकों की घोषणा की गई? और मुझे लगता है कि आप लोगों को ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो बिल्कुल फटाफट करने चाहिए। 10 सेकंड का टाइम है, आप फटाफट करिए इसको। How many new circles of ASI? ASI Archaeological Survey of India, जिसको आप भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण हिंदी नाम से भी पुकारते हैं।
भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। तो इसके नए जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर एंड संस्कृति मंत्रालय ने नए जो सर्किट्स बनाए हैं, तो कितने सर्किट्स का अनाउंसमेंट है वो किया गया है, ये आपके ऑप्शन है। और इसमें आपको सही बताना है कि कितने ऐसे नए सर्किट्स बनाए गए हैं। तो छः है, सात है, आठ है या नौ है। तो आप लोगों ने जो भी आंसर दिया है, लेकिन जिन्होंने सात आंसर दिया है, seven is your right answer. सात ऐसे नए सर्किट्स है वो बनाए गए हैं। इसको आगे एक्सप्लेनेशन में देखेंगे। किस मंत्रालय ने DGNCC mobile app launch किया गया है? Which ministry has launched DGNCC mobile app? Ministry of Defence, Ministry of Family Welfare and Health, Ministry of Education and Ministry of AYUSH. रक्षा मंत्रालय या स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, एजुकेशन एंड शिक्षा मंत्रालय या फिर आयुष मंत्रालय। तो ऑप्शंस आपके समक्ष है, फटाफट करिए दस सेकंड में। किस मंत्रालय ने DGNCC mobile app launch किया है? रक्षा मंत्रालय, परिवार कल्याण स्वास्थ्य मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय या फिर आयुष मंत्रालय। आंसर कमेंट करिए फटाफट, आंसर नहीं आ रहे आपके। डीजीएनसीसी, देखो ये डीजीएनसी मतलब ये आप कह सकते हैं director general national cadet corps, पूरा नाम है director general, director general national cadet corps. NCC का नाम तो सुना ही होगा आपने, कैडेट कोर। तो ये एनसीसी को लेकर के इसमें एनसीसी की ट्रेनिंग प्रोवाइड जाएगी, कराई जाएगी। एनसीसी के जो भी एक्सपीरियंस है उनको ट्रेन किया जाएगा। ट्रेन करने के लिए मोबाइल एप्लीकेशन है उसको बनाया गया है, इसको लॉन्च किया गया है और इसमें मेन फोकस है to train the NCC. NCC के जो कैडेट्स हैं उनको ट्रेन करने का इसमें मकसद है। ऐसी एप्लीकेशन लॉन्च किसने की, आपको ये ध्यान रखना कि डीजी आपकी एनसीसी जो एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन, ये किसने लॉन्च की है। तो फटाफट आंसर बताइए। डीजीएनसीसी एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन है, वो किसने लॉन्च की है?
हाँ, तो ये मंत्रालय आपका है रक्षा मंत्रालय, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस मोड, जिसको आप मोड कह सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डेफ-, डिफेंस का मतलब रक्षा मंत्रालय ने इस प्रकार की मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया, या रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने, राजनाथ सिंह ने इस प्रकार की मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है डी जी एन सी सी, इसको लॉन्च किया है रक्षा मंत्रालय द्वारा। अगला प्रश्न देखिए। हाँ बिल्कुल, रक्षा मंत्रालय आपका ऑप्शन सही है, जिन्होंने आंसर दिया है रक्षा मंत्रालय is right answer. Second one देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्चना महंत को लेकर के, जिनका निधन हो चुका है, किस पेशे से जुड़ी थी? Archana Mahant who has passed away was associated with which profession? Archana Mahant का प्रश्न है आपका। अर्चना महंत है वो किस पेशे से जुड़ी है? नर्तकी, गायक, खिलाड़ी या राजनयिक? कमेंट करें आंसर अपना। नर्तकी यानी कि the dancer, the singer, the player और डिप्लोमेट है। हाँ, good morning everyone. Mister Devendra Pal Singh, MD Shamshed Ansari, Devendra Singh, good morning everyone. हाँ, तो ये जो ऑप्शन है इसमें देखिए मेरे पास आंसर आ रहे हैं। एमडी शमशेद अंसारी ने अपना आंसर दे दिया कि वो इनको एक नर्तकी के रूप में देख रहे हैं। हाँ, सो फार एक ही आंसर आया है, फटाफट आंसर करिए। हाँ जी, तो ये आपका, अ, जो अर्चना महंत है, अर्चना महंत न वो नर्तकी है, न खिलाड़ी है, न राजनयिक है, ठीक है ना। ये जो फोक सिंगर है, यानी कि आप इनको गायक कह सकते हैं। B is your right one answer, ठीक है ना। ये लोक गायिका है, फोक सिंगर। और फोक सिंगर कहाँ की है? ये फोक सिंगर है आसाम की।
आसाम की लोक गायिका है, जो आप पिक्स में देख सकते हैं, अर्चना महंत। उनके पति जो खगेन महंत है, उनका असमिया लोक संगीत है वो बहुत ही लोकप्रिय है। और संगीत युगल ने अक्सर एक साथ कई ऐसे युगल हिट गाने भी दिए हैं। तो पति थे खगेन महंत, पति थे खगेन महंत, और इस जोड़ी ने असमिया भाषा में खूब लोकगीत और खूब असमिया भाषा में खूब लोकगीत, हिट लोकगीत दिए। ठीक है, तो ये लोकगीत या गीतकार कह सकते हैं, सिंगर कह सकते हैं। Singer is your right answer. तो सिंगर जिन्होंने भी अपना आंसर दिया है उनका आंसर सही है। सिंगर इज़ योर राइट। बिल्कुल तिलक राज ने अपना आंसर सही दिया है। Tilak Raj is right one. Devendra Pal Singh, Kanaram Meena B बिल्कुल ठीक है, कानाराम जी का आंसर सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए हाँ, ये एक्सप्लेनेशन है, आप देख सकते हैं। दिस इज, इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। असम राज्य की दिग्गज लोक गायिका है अर्चना महंत, जिनका बहत्तर वर्ष की आयु में हाल ही में निधन हो गया। उनका अंतिम संस्कार है पूरे राज्य के सम्मान के साथ किया गया। उनके पति है वो खगेन महंत है। खगेन महंत भी संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार विजेता है। ये दंपति असमिया संगीत कार्यक्रम एक साथ प्रस्तुति देता है। उनका बेटा है जिसका नाम है पापोन, ठीक है, नाम का एक लोकप्रिय गायक है। मतलब पापोन नाम है इनके बेटे का और वो भी एक लोकप्रिय गायक है। जो पुत्र है इनका जिनका नाम है पापोन, ये काफ़ी पॉपुलर, ये भी आपके सिंगर है, गायक है पापोन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हुल हुमाले सेंट्रल पार्क जो हाल ही में खबरों में आपने देखा है किस देश में स्थित है? Hulhumale Central Park which was recently seen in the news is located in which country. आप पार्क को देख सकते हैं, ये आपका पार्क है, ये हुल हुमाले नेशनल पार्क है। कैसा पार्क है? हुल हुमाले नेशनल पार्क बहुत ही ब्यूटीफुल पार्क है और आप लोग इस पार्क को आराम आसान अच्छी तरह से देख रहे हैं कि ये पार्क किस देश में स्थित है जो हाल ही में सुर्खियों में था। हुल हुमाले सेंट्रल पार्क जो हाल ही में खबरों में देखा गया था किस देश में स्थित है, ये आपको बताना है। In which country Hulhumale park. Park अगर देख लिया है तो ऑप्शंस देख लीजिए। हुल हुमाले पार्क ये आपके ऑप्शन है, मालदीव्स, मॉरिशस, म्यांमार या इंडिया। ये किस देश का नेशनल पार्क है? आंसर कमेंट कीजिए। Within ten to fifteen seconds में आंसर आ जाना चाहिए। 10 से 15 सेकंड में आंसर आना चाहिए। हुल हुमाले सेंट्रल पार्क जो किस देश का नेशनल पार्क है जो हाल ही में न्यूज़ में था।
हाँ, तो ये जो पहला ऑप्शन है, जिन्होंने अपना फर्स्ट ऑप्शन मालदीव लिखा है, तो मालदीव इज राइट वन, ठीक है। ये हुलहुमाले सेंट्रल पार्क जो आप पिक में देख रहे हैं, ये मालदीव का नेशनल पार्क है। मालदीव ने हाल ही में हुलहुमाले सेंट्रल पार्क के विकास और आगमन जेटी के नवीकरण के लिए आधारशिला रखी और भारत ने इसमें जो सहयोग किया है वो 10 मिलियन मालदीवियन रुपया सहायता के माध्यम से भिजवाया है। 10 मिलियन मालदीवियन, कितना है? 10 मिलियन, 10 मिलियन मालदीवन रुपया कह सकते हैं। इतनी ऐड है, वो ऐड किसकी तरफ से दी गई है? भारत सरकार की तरफ से। तो ये परियोजना जो है एच डी सी है, जिसको आप आवास विकास निगम, हाउसिंग डेवलपमेंट कॉरपोरेशन द्वारा ये परियोजना विकसित की जा रही है। ये भारत द्वारा मालदीव में वित्त पोषित की जा रही जो 18 अनुदान परियोजना का एक हिस्सा है। अनुदान परियोजना जिसको आप ग्रांट्स इन एड कह सकते हैं, ऐसी परियोजना जो 18 है टोटल मालदीव में, उसमें एक परियोजना ये भी है और इसमें आपका ये सेंट्रल पार्क भी इंक्लूड है। इसके विकास को लेकर के यही कहा है, पार्क के विकास और आगमन जेटी का रेनोवेशन, नवीकरण के लिए ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Tsar bomb that was seen in news recently was developed by which country? United States, China, Russia और जर्मनी। जार का बम जो हाल ही में खबरों में आप लोगों ने देखा था, वो किस देश द्वारा विकसित किया गया था? संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, रूस और जर्मनी। फटाफट आंसर कमेंट कीजिए। हाल ही में आप लोगों को पता है कि एक देश ने बहुत पहले इस प्रकार के बम का जो परीक्षण किया, लेकिन उसका अभी वीडियो जारी किया है और उसको डिस्क्लोज किया है कि हमने इतने साल पहले, ये 1961 की बात है कि 1961 में ये बम का एक्सप्लोजन जो किया गया, टेस्ट किया गया, वो 1961 में किया गया। कब किया गया? 1961 में। और ये एक हाइड्रोजन टाइप का बॉम्ब है। कैसा बॉम्ब है? हाइड्रोजन बॉम्ब है और बहुत ही पॉपुलर माना गया। यानी ये बॉम्ब जो आपका 4400 जो केजी का बम था, जो नागासाकी और हिरोशिमा पे गिराया गया था, यूएस ने 1945 में गिराया था। 1945 में जो नागासाकी और हिरोशिमा पे जो बम गिराया गया था, हिरोशिमा पे, ठीक है ना, जापान में स्थित है नागासाकी और हिरोशिमा पे चवालीस सौ केजी का जो बम यूएस ने गिराया गया था, उससे ये काफ़ी पॉपुलर, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि ये चौबीस हज़ार केजी का इसका वज़न है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड केजी का वज़न है और इतना पावरफुल, उससे सौ गुना पावरफुल बॉम्ब है, इसका एक्सप्लोजन है, एक देश ने किया है और वो आपको ऑप्शन है, वो अपना आंसर में कमेंट करना है। तो फटाफट कमेंट करके बताइए कौन सा आंसर रहेगा। बिल्कुल काफ़ी लोगों ने आंसर अपने सही दिए। देवेंद्र सिंह, आर एस चौधरी, कानाराम, बिल्कुल देवेंद्र सिंह, एम डी शमशेद अंसारी, शमशेद अंसारी जी आंसर जरूर मिस कर रहे हैं, शमशेद, ठीक है। तो ये जो आपका देश है वो है रसिया, यानी कि रूस, उस समय का सोवियत रूस, उस समय इसका नाम था सोवियत रूस, जो कि डिसइंटीग्रेट हुआ था और 1991 में विघटित हो चुका था। उससे पहले 1961 में उस समय सोवियत रूस था, ठीक है ना, और सोवियत रूस ने ऐसा परीक्षण किया था हाइड्रोजन बम, जो अभी उन्होंने खुलासा किया है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं पिक में रूस ने दिखाया वो एटम बम विस्फोट जिसके आगे हिरोशिमा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये आप पिक में देख सकते हैं। हाँ, तो जिन्होंने अपना जो तीसरा ऑप्शन सी ऑप्शन लिखा है वो आपका Russia is the right one, क्योंकि 1961 में आपके शार बॉम्ब है वो डेटोनेट किए गए एटमॉस्फेयर में, मॉस्को टाइम आपका है। तो ये Mityushikha bay nuclear testing range से इसको किया गया और आर्कटिक सर्किल है वहाँ पे इसका टेस्ट किया गया। कहाँ टेस्ट किया गया? आर्कटिक सागर कह सकते हैं, ठीक है, आर्कटिक सागर में इसको टेस्ट किया गया था। और मित्सु Mityushikha bay nuclear testing range, Mityushikha bay nuclear testing range कह सकते हैं। ये रसिया की एक टेस्टिंग रेंज है, M B N T range, ठीक है। इसके द्वारा ये टेस्ट किया गया और ये पाया गया कि ये तेरह हज़ार फीट ऊपर तक इसकी ज्वालाएं उठी थी, थर्टीन थाउजेंड फीट आप कह सकते हैं, बहुत ही ऊपर उठी थी, जैसे कि आप पिक्स में देख सकते हैं। ये इसकी पिक्स है और तीन पिक में आप देख सकते हैं कि अलग-अलग इसका जो डिज़ाइन है वो कैसा है और जो उसकी जो फ्लेम है, जो ज्वाला निकल रही है वो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस ऑटोमोबाइल निर्माता ने भारत में एक वर्चुअल रेसिंग चैंपियनशिप शुरू की है? Which automobile manufacturer has launched a virtual racing championship in India? Virtual racing championship Maruti Suzuki, Hyundai Motors, Volkswagen और Tata Motors. Maruti Suzuki, Hyundai Motors, Volkswagen या टाटा मोटर्स, इनमें से जो आपका ऑप्शन सही है वो राइट आंसर करें, कमेंट कीजिए।
हाँ बिल्कुल कानाराम जी मीना सही कह रहे हैं। जार है जो, जो शब्द है वो वहाँ के जो शासक होते थे एम्प्रस, उनके लिए यूज़ हुआ करते थे। शासकों के जो सरनेम्स हैं वो जार से रिप्रेजेंट होते थे, बिल्कुल सही है। देवेंद्र पाल सिंह का आंसर आ चुका है भाई। देवेंद्र पाल सिंह के ह्युंडई मोटर्स को इस रेस जो virtual racing championship, virtual racing championship जिसको शॉर्ट में आप कह सकते हैं वी आर सी, ठीक है ना। लेकिन ये वी आर सी से आगे कौन सा जो मोटर्स है वो ये चैंपियनशिप का आयोजन करवा रहा है V R C. V R C कौन सा जो ऑटोमोबाइल जो इंडस्ट्री है वो आयोजित कर रहा है, आयोजित करने वाला इस जो वर्चुअल है, वर्चुअल का मतलब समझ रहे हैं कोरोना काल है, इसके लिए आपका फिजिकली या आपका जो जिस तरह से पहले टूर्नामेंट हुआ करते थे वैसे टूर्नामेंट नहीं हो सकते, इसलिए ये आभासी रूप से हो रहे हैं, वर्चुअली होंगे यानी कि ऑनलाइन होंगे। तो ऐसे टूर्नामेंट का एक आयोजन है वो करने वाली है जो आपकी ऑटोमोबाइल कंपनी है, और वो है मारुति सुजुकी, ह्युंडई मोटर्स, वोक्सवैगन और टाटा मोटर्स। तो जिन्होंने Volkswagen V W V R C, ठीक है, तो जिन्होंने सी ऑप्शन लिखा है उनके आंसर सही है, C is the right answer. तो ये सभी इंडियन, ये किसके लिए, इंडियन पार्टिसिपेंट्स के लिए ओपन है। इसमें सिर्फ इंडिया के लोग ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इंडिया के लोग ही इसमें भाग ले सकते हैं। तो इसमें इस टूर्नामेंट के ज़रिए टोटल 26 26 ड्राइवरों का फाइनली सेलेक्ट किया जाएगा, जो विनर होंगे 26 विनर्स को सेलेक्ट किया जाएगा। और 2021 में जो एक्चुअल में यह जो रियल जो आपकी जो ये पोलो एक टाइप का पोलो कप है, ये पोलो कार रेसिंग है, और पोलो कार रेसिंग जो 2021 को एक्चुअल में होगी उसमें ये 26 ड्राइवर्स है वो पार्टिसिपेट करेंगे, भाग लेंगे। उनके लिए एक वर्चुअल रेसिंग का आयोजन है वो कर रहा है। और इसके लिए ऑनलाइन जो एनरोल हो रहे हैं वो 10 अगस्त से लेकर के 9 सितंबर तक, 10 अगस्त से 9 सितंबर तक ऑनलाइन इनका जो आवेदन है वो लिया जा रहा है। 9 सितंबर तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आप लोगों को वर्चुअली इस प्रकार की रेस में हिस्सा लेना है तो आप ले सकते हैं। और इस रेस में जो 20 टॉप 26 विनर्स होंगे उनको अगले साल 2021 में जो रियली जो आपका पोलो जो आपका रेस चैंपियनशिप होगा, पोलो जो आपका कार रेसिंग है, उसमें ये आपका ये जो 26 जो आपके विनर्स है वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो उसके लिए ये है, और सी आपका ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
हाँ, नेक्स्ट आपका जो टॉपिक है न्यूज़पेपर से है। गुजरात में बनेगा 1500 करोड़ का दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम। जैसे कि आप जो पिक में देख रहे हैं, गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम है वो बनने वाला है। इसके लिए 30 एकड़ ज़मीन है क्या कर दी गई है, अलॉट कर दी गई है। तो गुजरात की चिल्ड्रन यूनिवर्सिटी के बाल भवन प्रोजेक्ट के तहत इसको बनाया जा रहा है। जिन चिल्ड्रन यूनिवर्सिटी के बाल भवन प्रोजेक्ट उसके तहत इसको बनाया जा रहा है। ये प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक के 11 लाख से ज़्यादा खिलौने इसमें क्या किए जाएंगे, प्रदर्शित किए जाएंगे। तो इसका उद्देश्य क्या है, खिलौनों के जरिए वैज्ञानिक है, कलाकार है, महापुरुष है, उनको इंट्रोड्यूस करवाना, उनको परिचय करवाना। तो अभी जो सबसे बड़ा जो आपका टॉय म्यूजियम है वो कहाँ पे है विश्व में, वो आपका अमेरिका के मिसोरी स्टेट में है, जहाँ 10 लाख से अधिक खिलौने हैं। अभी का जो रिकॉर्ड है, जो अमेरिका का मिसोरी स्टेट है, अमेरिका का मिसौरी स्टेट है, वहाँ पे मिसौरी में विश्व का सबसे बड़ा जो टॉय म्यूजियम है, जहाँ 10 लाख से भी ज़्यादा टॉय है वो देखने को मिलेंगे आपको। तो अभी तक रिकॉर्ड है वो अमेरिका के मिसौरी स्टेट में स्थित है। अमेरिका के मिसौरी स्टेट में जहाँ 10 लाख से अधिक आपके खिलौने हैं। लेकिन गुजरात के अंदर अभी आप देख सकते हैं कि 1500 करोड़ का ये दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम है, ये बनने जा रहा है, जिसके लिए 30 एकड़ के लगभग ज़मीन अलॉट हो चुकी है। बजट है वो 1500 करोड़ अलॉट हो चुका है। और प्राचीन काल से लेकर के और आधुनिक काल तक 11 लाख से भी ज़्यादा खिलौने इसमें है वो प्रदर्शित किए जाएंगे। और खिलौनों के ज़रिए क्या किया जाएगा, वैज्ञानिक हो गए या कलाकार हो गए या जो महापुरुष है उनको इंट्रोड्यूस करवाना होता है। तो भारतीय संस्कृति का इसमें क्या होता है, दर्शन होगा। तो राज्य की राजधानी गांधीनगर स्थित गिफ्ट सिटी के करीब शाहपुर और रतनपुर गांव के बीच में इसको बनाने की तैयारी, यानी ये लोकेशन आप याद रखिए कि गुजरात में भी कहाँ, गुजरात की कैपिटल आपको पता है गांधीनगर है। तो गांधीनगर के पास दो गांव है, शाहपुर और रतनपुर, उनके बीच ये आपका जो म्यूजियम है वो बनने जा रहा है और वर्ल्ड का ये टॉप होगा। भवन की <clears throat> लागत 1500 करोड़ रुपए हुई और इसको बनने में समय लग जाएगा 5 साल। तो चिल्ड्रन यूनिवर्सिटी के कुलपति ने इसको ये बताया कि वो 2-3 महीने में इसका निर्माण कार्य शुरू कर देंगे और इसका निर्माण कार्य से पहले इसका शिलान्यास किया जाएगा और पीएम मोदी इसका शिलान्यास करेंगे। तो ये गांधीनगर के पास में स्थित है और बजट आपके समक्ष है, कितनी ज़मीन अलॉट हुई है और वर्ल्ड का टॉप या सबसे लार्जेस्ट आपका सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम बनने जा रहा है। और इससे पहले का अभी जो टॉप है वो आपका मिसोरी स्टेट यूएस का है। अगला जो टॉपिक है वो देखिए, जीनोम वैली से मिल सकता है दुनिया की आधी आबादी को कोरोना टीका। तो एशिया के सबसे बड़ा जो फार्मा क्लस्टर है हैदराबाद की जीनोम वैली। तो हैदराबाद में जीनोम वैली स्थित है, जहाँ पे आपके जो कोरोना के जो काफ़ी साइंटिस्ट है वो इस प्रैक्टिस में लगे हुए हैं कि वो वैक्सीन का डेवलप कर रहे हैं और काफ़ी संख्या में आप देख सकते हैं कि लोगों को अलग अलग तरह की वैक्सीन लगेगी। एक साल में 400 करोड़ वैक्सीन डोज बनेंगे यहाँ पे। कहाँ पे? ये जो आपकी वैली दिख रही है जीनोम वैली, जीनोम वैली। तो जीनोम वैली कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद में। एक तो ये प्रश्न आपको अगर पूछा जाए कि जीनोम वैली के नाम से जो पॉपुलर है वो एरिया आपका हैदराबाद में स्थित है। यहाँ पे क्या है देखो, हम जैसे दुनिया की एक तिहाई वैक्सीन बनाने वाले एशिया के सबसे बड़ा जो फार्मा क्लस्टर अगर मिलेगा तो वो मिलेगा हैदराबाद, और उसको कहते हैं जीनोम वैली। ठीक है, तो जीनोम वैली यहाँ दिन रात काफ़ी वैज्ञानिक है, वो आपके एक हज़ार से भी ज़्यादा वैज्ञानिक दिन रात कोरोना की वैक्सीन को डेवलप करने में लगे हुए, और 400 करोड़ डोज एक साल में हैदराबाद के जीनोम वैली में यहाँ बन सकती है, ऐसी संभावना व्यक्त की। 400 करोड़ डोज, ठीक है। तो दुनिया की बड़ी वैक्सीन निर्माता शुमार भारत की कंपनियों में अगर देखा जाए, एक तो बायोटेक है, बायोलॉजिकल ई और इंडियन इम्यूनोलॉजिकल दुनिया की शीर्ष एक दर्जन कंपनियों के साथ मिलकर रिसर्च में लगी हुई है। तो इंडिया की जो टॉप कंपनी है, जैसे कि आपने बताया कि एक तो आपकी है बायोटेक है, फिर बायोलॉजिकल ई है और इंडियन इम्यूनोलॉजिकल, तो ये तीन कंपनियां। तो यहाँ देख सकते हैं कि 18 देशों की 200 कंपनियां जीनोम वैली में क्या कर रही है, रिसर्च कर रही है। इस फार्मा क्लस्टर में 15,000 साइंटिस्ट है वो रिसर्च में लगे। 15,000 के लगभग जो आपके वैज्ञानिक है वो किस में लगे हुए हैं, रिसर्च में लगे। 600 करोड़ वैक्सीन डोज सालाना बनाने की यहाँ क्षमता है। इसे सिटी ऑफ वैक्सीन भी कहा जाता है। तो हैदराबाद को देखिए कितना पॉपुलर नेम मिला है, सिटी ऑफ वैक्सीन। 14,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा राजस्व यहाँ प्राप्त होता है और जीनोम वैली से सरकार को 14,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा रेवेन्यू, 4 लाख नई नौकरियां आएगी यहाँ अगले 10 सालों में। 100 अरब डॉलर का उद्योग पनपेगा। तो वैली की स्थापना कब हुई, एक तो ये याद कि इस, इस प्रकार जीनोम वैली की स्थापना हुई, वो हुई है 1999 में। वैली की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ निन्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में स्थापना हुई। हैदराबाद की इस वैली में प्रदूषण फैलाने वाली जो गोली कैप्सूल है बनाने की अनुमति नहीं देते, इसलिए जीनोम वैली को ग्रीन और क्लीन वैली भी कहा जाता है। ग्रीन और क्लीन वैली क्या दू-, और दूसरे किस नाम से जाता है, इसको जाना जाता है ग्रीन और क्लीन वैली, या फिर आप कह सकते हैं सिटी ऑफ वैक्सीन भी कह सकते हैं। तो ये काफ़ी पॉपुलर है, इस पर भी काफ़ी क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। अगला टॉपिक देखिए, नो माई नेम, एक बुक है जिसका नाम है know my name. Know my name नाम से एक बुक है, नो माई नेम, जैसा कि यहाँ दिख रहा है, और ये बुक की राइटर है चैनल मिलर।
बुक की राइटर कौन है? चैनल मिलर। और इसने लिखी है एक बुक है जिसका नाम है नो माई नेम। ये के एन और डब्ल्यू है, नो माई नेम, ठीक है। नो माई नेम यानी मेरे नाम को जाने। आप कह सकते हैं ये नो माई नेम नामक जो किताब में 2015 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी कैंपस में जो उनके साथ एक आप बीती हुई राइटर के साथ जो उनके साथ दुष्कर्म हुआ, उसको लेकर के उन्होंने हिम्मत करके इस बुक में अपनी आप बीती को दर्शाया है। तो जनता ये कह रही कि मुझे एमिली डो के नाम से भी जानती है। तो इन्होंने क्या किया कि हर दिन अपनी एक पांडुलिपि तैयार की, हर दिन अपने एक्सपीरियंस को राइट किया, लिखा है, उसको एक बुक के रूप में प्रेजेंट किया है। तो ये इनकी बुक है और जिनका नाम है Chanel Miller. Chanel Miller know my name नामक बुक को इन्होंने पब्लिश किया है, ठीक है। ये इनकी बुक है और ये जो इनको प्रेरणा है जो मिली उसके बाद इन्होंने इस बुक को लिखा है। अगला टॉपिक देखिए, नेशनल है आपके स्पोर्ट्स डे जो हाल ही में आप लोगों ने मनाया होगा, स्पोर्ट्स डे जिसके ऊपर काफ़ी स्पोर्ट्स के जो अवार्ड्स वगैरह है उसका जो वितरण किया गया था वर्चुअली। हालांकि ये आपके अवार्ड सारे वर्चुअली वितरण किए गए थे। <clears throat> तो ये अवार्ड्स जो है वो 29, ये आपका डे है वो 29 अगस्त है, जिसको आप खेल दिवस के रूप में भी जानते हैं। राष्ट्रीय खेल दिवस या मेजर ध्यानचंद का जन्म दिवस और नेशनल स्पोर्ट्स डे, राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त, 29 अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस है। Who represented India at the ASEAN India Business Council virtual meet held on 27 August. 27 अगस्त को एक वर्चुअल एक मीटिंग हुई है और एक आभासी जो मीटिंग है वो किसके बारे में? आसियान इंडिया बिजनेस काउंसिल की हुई। आसियान और इंडिया का जो व्यापारी जो आपका परिषद है, उस व्यापारी परिषद की जो वर्चुअल मीटिंग हुई उसकी अध्यक्षता है वो किसने की? तो अध्यक्षता आपकी पीयूष गोयल, जो आपके कॉमर्स और वाणिज्य उद्योग मंत्री है, वाणिज्य उद्योग मंत्री कह सकते हैं Piyush Goyal, minister of commerce and union minister of commerce and industry, यानी कि जो आपके वाणिज्य और उद्योग मंत्री मिस्टर पीयूष गोयल ने इस प्रकार के एक मीटिंग की अध्यक्षता की। The NRI unified portal has been launched by which state for overseas Indian and NRI residents of state to provide them assistance during the time of needs, यानी कोरोना नीड्स, कोरोना के काल में जो नीड्स है और जो एनआरआईज है उनके लिए एक एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल का निर्माण किया गया है या इसको लॉन्च किया गया है। एनआरआई।
यूनिफाइड पोर्टल। अब पूछा जा रहा है कि ये किसने लॉन्च किया है, has been launch by which state, कौन सा ऐसा स्टेट है, स्टेट का नाम पूछा, किस स्टेट ने इसको लॉन्च किया है एनआरआई के लिए, NRI unified portal. The state government है आपकी यूपी, और यूपी के सीएम है Yogi Adityanath. UP Yogi Adityanath has launched an ambitious NRI unified portal to provide assistance to overseas Indians and NRIs. किसको? एक तो ओवरसीज इंडियंस, ओवरसीज इंडियंस और दूसरे हैं आपके एनआरआईज। इन दोनों को कोरोना काल में असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया है, ठीक है। NRI the state during any emergency, कोई भी इमरजेंसी हो, इसके लिए उन्होंने जो वेबसाइट बनाई वो है N R I dot U P dot gov dot in. जो वेबसाइट बनाई है N R I dot U P dot gov dot in, ठीक है, ये वेबसाइट बनाई है और इस वेबसाइट के ज़रिए वो गवर्नमेंट है ऐसे लोगों को असिस्ट, यानी कि नीड्स में, आवश्यकता में उनको असिस्ट करेगी, उनकी मदद करेगी ओवरसीज़ इंडियंस और एनआरआईज के लिए। नेक्स्ट जो है वो वन लाइनर है ब्रायन ब्रदर्स को लेकर के। ब्रायन ब्रदर्स आपको पता है कि हाल ही में जो सुर्खियों में थे ब्रायन ब्रदर्स, आप सभी को पता है कि ब्रायन ब्रदर्स है वो किस फील्ड से रिलेटेड थे, आपको ये जानकारी होनी चाहिए। ब्रायन ब्रदर्स ये ट्विन ब्रदर्स थे, जुड़वा भाई थे, किस देश से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना, किस फील्ड से उनका नाता है, किस फील्ड से रिलेशन है, और हाल ही में ये सुर्खियों में क्यों है। देखिए रिसेंटली उन्होंने क्या किया कि अपना एक रिटायरमेंट अनाउंस किया है। उन्होंने अपना, अपनी जो भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी है उससे, अ, सेवानिवृत्त हुए हैं, उन्होंने रिटायरमेंट को अनाउंस किया है राइट ब्रदर्स ने। तो राइट ब्रदर्स ने हाल ही में रिटायरमेंट किस खेल से, किस प्रोफेशनल गेम से लिया है, ये दोनों ट्विन ब्रदर्स अमेरिका से थे और अमेरिका के ये लॉन टेनिस के जुड़वा खिलाड़ी, जुड़वा भाई थे और जुड़वा खिलाड़ी भी थे, युगल थे आपका, इसको तो डबल्स खेलते थे और लॉन टेनिस इनका गेम था, ठीक है ना। लॉन टेनिस या शॉर्ट में आप एल टी कह सकते हैं, ठीक है ना, लॉन टेनिस। तो ब्रायन ब्रदर्स में दोनों के नाम, एक बॉब ब्रायन है, दूसरा है Mike Bryan. American Bryan brothers के नाम से ये पॉपुलर है, अमेरिकन ब्रायन ब्रदर्स, और इसके नाम से पॉपुलर है Bob and Mike Bryan. Both 42 years old है, ठीक है, क्योंकि ट्विन है इसीलिए उनकी जो उम्र है वो सेम होगी। है वन मोर प्रोफेस, कई इन्होंने प्रोफेशनल गेम्स जीते हैं, मैचेस टूर्नामेंट्स जीते हैं, ग्रैंड स्लैम्स भी जीते हैं, और ये मेंस पेयरिंग में, ठीक है। तो ये जो आपके हैं जो खिलाड़ी है वो लॉन टेनिस का याद रखिए, एल टी शॉर्ट में ब्रायन ब्रदर्स, इन्होंने रिटायरमेंट लिया हाल ही में। Pratiksha is the first in the series of the three marine ambulance that were launch recently. देखिए प्रतीक्षा के नाम से एक बोट का लॉन्च किया गया है, बोट, ऐसी बोट जो एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करेगी, क्या नाम है? प्रतीक्षा, ठीक है ना। ये तो है आपका ब्रायन ब्रदर।
ब्रायन ब्रदर्स। और ये प्रतीक्षा, प्रतीक्षा नामक एक क्या है, ये आपकी बोट है जो एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करती है, एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करती है। सो ये कहता है कि थ्री जो मैराइन एम्बुलेंसेज है उसमें से एक का नाम है प्रतीक्षा। प्रतीक्षा के अलावा दूसरी और है जो है प्रत्याशा, प्रत्याशा। और तीसरी जो आपकी बोट है उसका नाम है कारुण्या या करुणा कह सकते हैं, ठीक है, करुणा या करुण्या, ठीक है ना। तो ये तीन जो आपकी बोट है एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करेगी। तो ऐसी जो आपकी बोट्स का अभी जो लॉन्चिंग हुआ है, the first of its kind marine ambulance boats have been inaugurated in which state, किस स्टेट ने इस प्रकार की बोट को ईजाद किया है, इनको इनाग्रेट किया है, इनका उद्घाटन किया है, उस स्टेट का नाम आपको जरूर पता होना चाहिए। तो बोट के ज़रिए कोरोना काल में जो आपके एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करेगा, जिन तीनों बोट का नाम प्रतीक्षा, प्रत्याशा और करुणा है। और ये जो बोट है तीनों, ये आपका केरला स्टेट गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया है, यही आपका ऑप्शन देखिए। और केरला के कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड जो आपका सी एस एल है, इसने इसका निर्माण किया है, C S L Cochin shipyard limited, C S L ये कहाँ है? कोचीन में है। और कोचीन नाम से ही ये पॉपुलर है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने इनका इनागुरेट किया, इसका उद्घाटन किया, सॉरी इसका निर्माण किया है। तो ये मैन्युफैक्चर है, निर्माता है, और केरला गवर्नमेंट ने इसका उद्घाटन किया है, केरला गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो केरला के जो केरला गवर्नमेंट ने इस प्रतीक्षा, प्रत्याशा और करुणा को। अगला टॉपिक देखिए, the international day against nuclear test is held on which day. Nuclear test जो डे है वो 29 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जो आपका नाभिकीय परीक्षण, आपका न्यूक्लियर जो टेस्ट कह सकते हैं, ये परीक्षण जो दिवस है, अंतर्राष्ट्रीय जो नाभिकीय परीक्षण दिवस, वो 29 अगस्त को मनाया जाता है। The national G I S enable land bank system जो लॉन्च किया गया है वो 6 स्टेट में लॉन्च किया गया है। कितने में? 6 स्टेट्स में। ये आपका है जी आई एस और इनेबल्ड लैंड बैंक। कैसे बैंक है? जी I S enabled है। ऐसे लैंड बैंक जो जी I S enable किया गया है, इनको जो हाईटेक किया गया है लैंड बैंक को, लेकिन ये जी I S जो पद्धति द्वारा जिन बैंकों को आ, जो एनेबल किया गया है वो टोटल कितने स्टेट्स हैं? छः स्टेट में। The fourteen India Singapore defence policy dialogue, जिसको आप डी पी डी भी कह सकते हैं, और ये D P D was co chaired by defence secretary of India and Singapore, यानी डिफेंस सेक्रेटरी दोनों देशों के, इंडिया के और सिंगापुर के जो डिफेंस सेक्रेटरी, जो सचिव, रक्षा के सचिव है, उनके द्वारा इसको सह अध्यक्षता है वो की गई है। तो who is the defence secretary, India के डिफेंस सेक्रेटरी के आपको नाम पूछा गया कि इंडिया के रक्षा सचिव कौन है, तो इंडिया के रक्षा सचिव है अजय कुमार, डॉक्टर अजय कुमार इंडिया के रक्षा सचिव है और इन्होंने अपने समकक्ष जो सिंगापुर के मिस्टर चान हैंग की, मिस्टर चान हैंग की के साथ सह अध्यक्षता की इस प्रकार के डीपीटी यानी इस प्रकार के डायलॉग की जो दो राष्ट्रों के बीच में डिफेंस लेवल को लेकर के जो मीट होता है उसकी जो को चेयर किया उसकी सह अध्यक्षता की। अगला देखिए Telugu language day is observe in, ये भी तेलुगु लैंग्वेज डे है, ये भी आपका आ, कल ही मनाया गया था, 29 अगस्त को मनाया गया था। Telugu is referred as, Telugu का मतलब क्या है? The Italy, the Italian of east. Telugu को ये माना जाता है कि ये ईस्ट का इटालियन है, पूर्व का इटालियन है, यानी तेलुगु को पूर्व का इटालियन माना गया। The language ends with vowels just like the Italian language, मतलब जो लैंग्वेज है इसके अंदर इटालियन के जो आपके वोवल्स है वैसे ही वोवल्स आपके इस प्रकार की तेलुगु लैंग्वेज में, इसीलिए इसको इटालियन का, ईस्ट का इटालियन कहा गया। The day is observe to commemorate the birthday of one of the earliest modern Telugu linguistic Gidugu Venkata Ramamurthy. ये इस जो लिंग्विस्ट, जो आपका लिंग्विस्ट है, जो आपका भाषाविद है, जिसको कह सकते हैं गिडुगु वेंकटा रामामूर्ति, और इन्हीं की याद में इस डे को मनाया जाता है और यह है 29 अगस्त को। द यूनियन में नेक्स्ट देखिए, अगला यूनियन मिनिस्टर जो कल्चर का है उसने क्रिएट किए 7 नए सर्किल। मैंने कहा ए एस आई, जैसे हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में देखा था कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कितने नए सर्किल्स है वो बनाए हैं, टोटल 7 सर्किल्स। तो उसी को लेकर के ये एक एक्सप्लेनेशन है। 7 सर्किल्स किसने बनाए? संस्कृति, संस्कृति मंत्रालय ने क्रिएट किया है और ऐड किया 7 नए सर्किल्स फॉर किस लिए? ए एस आई के लिए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लिए। दीज आर, ये 7 आपके सर्किल्स कहाँ कहाँ हैं? राजकोट है, झांसी है, जबलपुर है, रायगंज, त्रिची, मेरठ और हम्पी में। और इनसे अब टोटल नंबर ऑफ जो ए एस आई सर्कस की संख्या कितनी हो गई है? Total number of A S I circus, A S I के जो टोटल सर्कस है वो अब हो गए 36। टोटल कितने सर्कस हो चुके हैं? 36 हो चुके हैं। The world health organisation W H O ने डिक्लेयर किया है पूरे अफ्रीका को पोलियो फ्री। डब्ल्यू एच ओ ने पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट को पोलियो से मुक्त कर दिया है, पोलियो फ्री घोषित किया गया। Africa regional certification commission certified 47 nations of Africa, total 47 जो देश है अफ्रीका कॉन्टिनेंट, अफ्रीका महाद्वीप के, उनको पोलियो मुक्त घोषित किया है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन आपको पता है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड में, जिनेवा में, जीना जिनेवा स्विट्जरलैंड एस जेड, ठीक है, वहाँ पे डब्ल्यू एच ओ का आपका मुख्यालय है। और डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका के टोटल 47 जो नेशंस हैं या कंट्रीज हैं उनको पोलियो मुक्त कर दिया गया है। टिकटॉक चीफ एग्जीक्यूटिव है सीईओ केविन मेयर, क्या नाम है? Kevin Mayer.
केविन मेयर सीईओ आप कह सकते हो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, उन्होंने अपनी पोस्ट से क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया। Just less than three months after his appointment to the post, मतलब तीन महीने पहले उनकी नियुक्ति हुई थी केविन की, और केविन ने तीन महीने बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, यानी रिजाइन कर दिया है। For now general manager TikTok है वो नॉर्थ का अमेरिका वेनेसा पापास, वो इस पोजीशन को संभालेंगे। अगला टॉपिक देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया चुनौती द नेक्स्ट जनरेशन स्टार्टअप, जो चैलेंज करेगा कॉन्टेस्ट इन बिहार के अंदर। चुनौती यानी ये भी अभी हाल ही में काफ़ी सुर्खियों में रहा है कि चुनौती क्या है। तो गवर्नमेंट इंडिया ने चुनौती को एक नेक्स्ट जनरेशन का स्टार्टअप के रूप में इसको लॉन्च किया है और इसका उद्देश्य क्या है, सॉफ्टवेयर जो प्रोडक्ट्स है, जो स्टार्टअप्स है, उनको क्या करना, उनको प्रोत्साहित करना, उनको बूस्ट करना। स्पेशल फोकस किस पे है, टीयर सेकंड के टाउन्स, जो कंट्री के अंदर दो टू टीयर वाले, टीयर टू टाइप के जो टाउन्स है, ऐसे टाउन्स को फोकस किया गया है। उन टाउन्स के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर के स्टार्टअप्स है, उन स्टार्टअप्स को बूस्ट करना, उनको प्रोत्साहन देना, तो ये एक उद्देश्य रखा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने चुनौती को लेकर के। इसकी मेन हाईलाइट्स में देख सकते हैं कि इन द चुनौती कॉन्टेस्ट में over 300 startups will be selected and provided various support from the government through the software technology parks of India centres across India. मतलब जितने जो सॉफ्टवेयर पार्क्स बने हुए, पार्क्स के जरिए ऐसी इंडस्ट्री, ऐसे स्टार्टअप्स को सपोर्ट करेगी गवर्नमेंट इंडिया। और ऐसे टोटल इस कॉन्टेस्ट में 300 ऐसे स्टार्टअप्स का पहली राउंड में सिलेक्शन किया जाएगा। Centre will provide a seed fund of rupees 25 lakhs, और इनको हर इंडस्ट्रीज को, हर स्टार्टअप्स को 25 लाख का जो फंड है वो प्रोवाइड किया जाएगा। एंड उसके अलावा जो क्लाउड क्रेडिट्स है वो भी आपका प्रोवाइड किया जाएगा। द मिनिस्ट्री इन्वाइट करेगा स्टार्टअप्स इन एरिया, और किस किस एरिया के स्टार्टअप इसमें कंसीडर हो रहे हैं वो देखिए, मेडिकल हेल्थ केयर के, डायग्नोस्टिक के, प्रिवेंटिव और साइकोलॉजिकल केयर के, एडुटेक के, एग्रीटेक के, फिनटेक के। इसके अलावा supply chain, logistic, transportation management हो गए, इंफ्रास्ट्रक्चर और रिमोट मॉनिटरिंग हो गए। तो ये है आपका चुनौती। चुनौती के आपको, चुनौती को आप देख सकते हैं, challenge hunt under N G I S for advance uninhibited technology intervention, ये इसका पूरा नाम है। नेक्स्ट देखिए, union defence minister Rajnath Singh, उन्होंने फॉर्मली एक रफाल फाइटर जेट्स का क्या किया है, फॉर्मली इंडक्ट किया है इंडियन एयरफोर्स में। सितंबर 10 20 को ये इंडक्ट किया जाएगा अंबाला एयरबेस से इंडक्ट किया जाएगा। मतलब इसको ये आपका रफाल फाइटर जेट्स है। हाल ही में आपको पता है कि फ्रांस से रफाल फाइटर जेट्स है वो परचेज किए गए थे, उनकी संख्या भी पूछी जाती है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में। तो सितंबर 10 यानी 10 सितंबर को इंडियन एयरफोर्स का जो अंबाला एयरबेस है वहाँ से इनको लॉन्च किया जाएगा, वहाँ से इनको इंजेक्ट किया जाएगा। द रफाल इंडक्शन सेरेमनी वो आपका अटेंड किया जाएगा फ्रेंच मिनिस्टर आपके फ्लोरेंस पार्ली द्वारा। फ्लोरेंस पार्ली जो आपके जो काउंटर पार्ट है राजनाथ के, फ्रांस के, वो इसमें पार्टिसिपेट के ये जो सेरेमनी का आयोजन होगा जहाँ फिर रफाल को इंजेक्ट किया जाएगा, इंड्यूस किया जाएगा। तो इंडिया रिसीव्ड फाइव, देखिए आपको पता है कि पांच रफाल फाइटर जेट है वो हाल ही में फ्रांस से प्राप्त किए थे। तो कितने जो फाइटर जेट प्लान थे रफाल नाम से, पांच थे, और फ्रांस से वो कंट्री है जो जहाँ से प्राप्त किए। Indian Railway set to meet its energy consumption over 33 billion units by which year? 33 billion एक टारगेट रखा गया है इंडियन रेलवे द्वारा विद्युत के क्षेत्र में और इलेक्ट्रिफिकेशन के क्षेत्र में। तो 33 बिलियन यूनिट्स तक का इलेक्ट्रिक जो प्रोडक्शन है वो रेलवेज कब प्राप्त कर लेगा? Indian Railway set to meet the energy consumption of over, मतलब 33 जो आपका बिलियन यूनिट्स तक एनर्जी कंजप्शन का जो टारगेट है वो कब तक अचीव कर दिया जाएगा? ये हो जाएगा आपका 2030 तक। The discussion is aim to achieve the ambitious plan of Indian Railways to achieve 100% electrification of railways by 2023, यानी 2023 तक इन इंडिया के अंदर रेलवेज का जो इलेक्ट्रिफिकेशन का टारगेट रखा गया है वो 100% इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाएगा और वो है 2023 तक। ठीक है, the current annual energy requirement जो है इंडियन रेलवे की वो है लगभग 21 बिलियन यूनिट। तो जो लाइट यूनिट्स या जो बिजली की यूनिट का जो खपत होती है वो खपत कितनी हो रही है, वो यूनिट्स का जो खपत हो रहा है वो आपका लगभग कितना हो जाएगा, twenty, sorry, twenty one, twenty one billion units. Indian Railways has developed a mega plan to install solar power plants of capacity 20 gigawatt by utilizing vacant lands 2030 तक। अब इसी के अकॉर्डिंग उनको जो आपके सोलर प्लांट्स है वो डेवलप करने पड़ेंगे। और कितने गीगावाट तक का टारगेट है, 20 गीगावाट का, 20 गीगावाट का। ठीक है, अगला देखिए, गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने अप्रूव किया Assam skill development university bill to set up world class skill university at Mangaldoi Darrang district. The university will be finance by which bank? यानी इस यूनिवर्सिटी का वित्त पोषण कौन करेगा? वित्त पोषण, यूनिवर्सिटी का वित्त पोषण है वो कौन करेगा? University will be finance by which bank? Government of Assam approved the Assam skill development university bill, ये अप्रूव किया है गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने। और सेटअप क्या करना है, एक स्किल यूनिवर्सिटी कैसी वर्ल्ड क्लास की, विश्व स्तर की एक स्किल यूनिवर्सिटी को डेवलप करने के लिए एक बिल पास किया गया है गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने। और उस बिल को पास करने के बाद इसकी जो फाइनेंस यानी वित्तीय पोष, वित्त पोषण की व्यवस्था है वो कौन करेगा, ये उस बैंक का नाम पूछा गया है। तो ये बैंक आपका है ADB, Asian Development Bank, Asian Development Bank. ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक वो बैंक है जो इस प्रकार की यूनिवर्सिटी का जो फाइनेंस करेगा, वित्त पोषण का काम करेगा। ठीक है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक है एडीबी।
हाँ, तो आसाम में ये इसी प्रकार की यूनिवर्सिटी डेवलप हो रही है और सिंगापुर बेस्ड जो आईटी एजुकेशन आपका जो सर्विस है वो इसमें डेवलपमेंट में हेल्प करेगा। स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी को डेवलप करने में सिंगापुर की एक कंपनी है और उसका नाम है आईटी एजुकेशन सर्विस। और ये गवर्नमेंट आसाम हैज़ टाइड, उसके साथ क्या किया गया, टाई अप किया गया है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए, which state UT has launch Irada Irada campaign to include eligible left out beneficiaries under social welfare scheme. Social welfare की जो स्कीम है उसके तहत जो आपके जो लेफ्ट आउट बेनिफिशियरी, जो पीछे बेनिफिशियरी जो आपके है वो बच चुके हैं, उनके लिए कौन जो आपका कैंपेन लॉन्च हुआ उसका नाम है इरादा, या हिंदी में आप इरादा कह सकते हैं। तो कौन सा स्टेट या यूटी ने ऐसा लॉन्च किया है? तो जम्मू कश्मीर में ऐसा लॉन्च हुआ है। Doctor Sagar D Doiphode, Doda district deputy commissioner launch किया Irada campaign to include eligible left out beneficiaries who have not yet been enrolled to receive the financial assistance benefits under various social welfare scheme. मतलब जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो समाज कल्याण विभाग की तरफ से जो स्कीम्स लाई जाती है उस स्कीम्स में कुछ जो, जो नीडी होते हैं उनको बेनिफिट पहुंचा जाता है गवर्नमेंट ऑफ जे एंड के के द्वारा। तो उसमें जो पीछे बच चुके हैं, लेफ्ट आउट का मतलब जो पीछे रह चुके हैं, उनके फ़ायदे के लिए एक इरादा नाम करके एक कैंपेन लाया गया जो पीछे बच चुके हैं उनके लिए। ठीक है, यही कह रहे हैं इंक्लूड ओल्ड एज पेंशन। इसके अंदर क्या है, जैसे ओल्ड एज की पेंशन होगी, विडो और हैंडीकैप की स्कीम होगी। In other words the campaign is for hundred percent coverage under social welfare. मतलब ये जो आपकी स्कीम है ये hundred percent social welfare scheme है, समाज कल्याण की एक योजना है और उन्हीं लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें बेनिफिशियल जो फ़ायदा प्रोवाइड जाएगा जो अब तक पीछे वंचित हो चुका है। तो ये जम्मू एंड कश्मीर की है। कहाँ की है ये इरादा स्कीम जो है वो जम्मू एंड कश्मीर की है। Which bank lead the consortium of six banks which signed deal with Uttar Pradesh Expressway Industrial Development Authority to fund Bundelkhand Expressway project. यानी बुंदेलखंड का जो एक्सप्रेस वे जो आपका प्रोजेक्ट है उसको फंड करने के लिए कौन सा बैंक, कौन सा लीड बैंक है, जो छह बैंक का एक कंसोर्टियम है उसका, उसको वो लीड कर रहा है बैंक विच साइन, उसने डील साइन किया है Uttar Pradesh express industrial development authority के साथ, जिसको आप पूरा नाम कह सकते हैं UP Uttar Pradesh expressway industrial development authority, UP E I D A. इस अथॉरिटी के साथ एक डील साइन किया है, छह बैंकों का एक कंसोर्टियम है और उस कंसोर्टियम को एक बैंक लीड कर रहा है। ठीक है ना, कंसोर्टियम आप समझ सकते हैं छह बैंक का एक ग्रुप हो गया और उसमें एक बैंक को ज़्यादा चार्ज दिया जाता है, उसको वो लीड करता है, उसको हेड करता है। तो उस बैंक ने इसके साथ क्या किया, यूपी का एक्सप्रेसवे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी के साथ एक डील किया है कि वो आपका बुंदेलखंड का जो एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट है उसके लिए फंड करेगा। तो Uttar Pradesh expressway industrial development authority यानी UPEIDA, जैसे यहाँ देर का है नाम UPEIDA, signed a deal with the consortium of six banks led by, और इस बैंक को लेड कौन कर रहा है? Bank of Baroda. Funding construction of Bundelkhand expressway project, यानी जो इसका निर्माण है, इस एक्सप्रेसवे के निर्माण को फंड करेगा। तो ऐसा कंसोर्टियम छह बैंकों का जिसको लीड कर रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा कर रहा है। The consortium of banks include Bank of Baroda, Union Bank of India, Bank of Maharashtra, Indian Bank है, बैंक ऑफ इंडिया और यूको बैंक है। ठीक है, तो ये वो छह बैंक है, आप देख सकते हैं छह बैंकों का कंसोर्टियम हो गया। बैंक ऑफ महाराष्ट्र भी है, इंडियन बैंक भी है, बैंक ऑफ इंडिया और यूको बैंक है। Bank of Baroda accepted the leadership of this consortium की लीडरशिप बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक्सेप्ट किया। UPIDA which is the response for the construction of Bundelkhand expressway project has taken a loan of 5900 crore from six. ये जो छह बैंक का कंसोर्टियम यहाँ से जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के लिए UPEIDA ने जो लोन प्राप्त किया है वो है 5900 करोड़ का, 5900 करोड़। तो टुडेज क्वेश्चन यानी आज का सवाल, तो आज ultimately we have come to the end of session. अभी सत्र का अंत पे आ चुके हैं। यहाँ सिर्फ दो क्वेश्चन मिलेंगे आपको, एक कल के क्वेश्चंस का हल देखने को मिलेगा और एक आपको आज का नया क्वेश्चन है वो प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, तो नया क्वेश्चन आप देख ही रहे हैं। Coral reefs in India are not found in, coral reef Bharat में कोराल रीफ है वो कहाँ नहीं पाए जाते? सुंदरबन, मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी या अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। ये आपका क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर है वो देना है और मैं आपका आंसर है वो कल बताऊंगा कि आप लोगों में से किन लोगों ने आंसर सही किया है और किन लोगों ने आंसर को गलत किया है। कोराल रीफ को लेकर के और भारत के अंदर ही कोराल रीफ है वो किस क्षेत्र में नहीं पाए जाते हैं, इसका आपको आंसर करना। और कल का जो प्रश्न था उसको देखिए, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त का क्वेश्चन था कि ऑन अगस्त 24 स्टार है पोलोमी घाटक, ठीक है, या घटक कह सकते हैं, अनाउंस, उन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। He represented India at the Commonwealth Games in 2006 and the Commonwealth Championship between 2000 2008। He entered the Olympics in Sydney for the first time at the age of 16। तो ये जो पोलोमी घटक है उन्होंने हाल में संन्यास की घोषणा की है। 2006 में राष्ट्रमंडल खेलों में और 2000 से 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में भारत का इन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। उन्होंने 16 साल की उम्र में पहली बार सिडनी में ओलंपिक में भी प्रवेश किया था। आपको बताना था कि ये किस खेल से संबंधित है, table tennis, lawn tennis, shooting और बास्केटबॉल। और नाम है आपका पोलोमी घटक। तो पोलोमी घटक, जैसा कि हमने आपको बताया था कि पोलोमी घटक आपका, जिन्होंने भी अपना ऑप्शन ए लिखा है उनके आंसर सही थे, ठीक है। पोलोमी घटक में आपका ए आंसर सही है, टेबल टेनिस से ये रिलेटेड थे। तो पोलोमी घटक, हाँ, टेबल टेनिस की प्लेयर आप देख सकते हैं, पिक्स में देख सकते हैं, ये महिला है और वेस्ट बंगाल से ये बिलोंग करती है। She won 3 junior national championship 1996, 1998, 1999 as well as 7 senior national championship भी इन्होंने जीता है 1998 से लेकर के 2016 के बीच। इन 1998 उन्होंने सीनियर नेशनल और जूनियर नेशनल चैंपियनशिप भी जीती है, ठीक है ना। तो ये जो प्लेयर है आपके पोलोमी घटक है, जो आप देख सकते हैं ये महिला है और पोलोमी घटक जो जहाँ भी यहाँ ही है वहाँ ये सी होगा, ठीक है। तो पोलोमी घटक टेब टीटी यानी टेबल टेनिस प्लेयर है और वेस्ट बंगाल से बिलोंग करती है और इन्होंने <clears throat> जो, अ, 16 साल की उम्र से भी स्पोर्ट्स में, अ, जो प्रवेश कर दिया और वो भी सिडनी जैसे ओलंपिक में इन्होंने प्रवेश किया था। 2006 में इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में 2000 से लेकर 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में और राष्ट्रमंडल खेलों में इन्होंने भाग लिया था। तो ये वो खिलाड़ी है। हाँ, तो आज का सत्र हमारा यहाँ ख़त्म होता है और मंडे टू वैसे हमारा सैटरडे सत्र रहता है। हमने आज स्पेशली संडे को आपका सत्र लाए हैं और काफ़ी इसमें इम्पॉर्टेंट जो पूरे वीक की जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उसको लेकर के आपके समक्ष हमने प्रेजेंट किया। और मंडे टू आप सैटरडे हमारे इसी सत्र में बने रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल को आप लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपने कलीग्स को इस प्रकार के सत्र का बेनिफिट है उठाने का मौका दें और कंपटीशन की अच्छी तैयारी करते रहें कोरोना काल में और बने रहिए, घर पे बने रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए और अपनी तैयारी को अंजाम दीजिए। एग्ज़ाम्स बिल्कुल नए रिक्रूटमेंट इश्यू हो रहे हैं, नई भर्तियां आ रही हैं, जैसे कि स्टेनोग्राफर की जो आपकी रिक्रूटमेंट है R S M S S B ने उसका प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है। स्टेनोग्राफर जिसकी जो है, जो डेट्स है फॉर्म फिलिंग की है वो 26 अगस्त से लेकर के 24 सितंबर के बीच है। आप आराम से ऑनलाइन अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और उसकी आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ आई क्यू और I Q is sponsored by, आप सभी को बताया कि आई क्यू का स्पॉन्सर कौन है, और आप यूट्यूब पे, फेसबुक पे दोनों चैनल को आप, अ, दोनों चैनल पे हमें आप देख सकते हैं। और इसके अलावा हमारी जो मॉर्निंग और इवनिंग की तीन तीन जो क्लासेस यूट्यूब पे वो रहती है, उन क्लासेस में आप हिं-, जो लैंग्वेजेस के 3 पेपर्स हैं, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत के हैं, और इसके अलावा जीएस के सारे पेपर्स हैं, जीएस के मैथ्स और रीजनिंग की भी इनमें क्लासेस रहती हैं। तो यूट्यूब पे आप बने रहिए। धन्यवाद, नमस्कार।